मत छोड़े शूर्मा तो सत छोड़े पत जाएं एक सत की बांधी लक्षमी तो फेर मिलेगी आए सजनू समय बहुत ज़्यादा हो गया है इसलिए डाइरेक्ट आपको सांगी स्टार्ट करके सुना देते हैं आज जो चोथे रोज पाचमे रोज आप लोग सभी इतना प्यार और सने से आए हैं तीन प्रोग्राम जो आप लोगों की सेवा में पेश किये हैं उन तीन प्रोग्राम के अंदर आपने बड़ा प्यार दिया बड़ा सने दिया और एक-एक सबत को बड़ा गोर से सुना तीन प्रोग्राम के लिए आपका कोटी-कोटी धन्यवाद आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आज ये चोथा प्रोग्राम आप लोगों की शेवा में पेश कर रहे हैं सजनों, हम रोज ये की बात कहते हैं कि आप ये सोच करके आ रहे हों कि बहुत-बड़ा संगी आपकी सेवा में आ रहा है मैंने पहले दिन भी कहा है और आज भी कह रहा हूँ कि गाने का काम बहुत दूर का है गाना एक बहुत-बड़ा समुद्र है और इसके अंदर बड़े-बड़े मगरमच रहते हैं और गाने वालूं का, हम तो पेर के नखुन का मेल भी नहीं है लेकिन जेसा भी कारीकरम हमारे याद है वो तन्वन से आप लोगों की शेवा में पेश करते हैं आज आप लोगों की शेवा में जो शांग पेश किया जा रहा है वो हमारे पडूस्ची राजे पंजाब से है पंजाब के अंदर दो रियासत एक रियासत का नाम तक्त हजारा जिसके अंदर चोदरी शेरशिंग नाम के चोदरी रहा करते और दूसरी रियासत जिसका नाम जंग शाला जिसके अंदर चोधरी छुच्छक शाया करते शजनों इधारे टकता अजारे के अंदर चोधरी शेर सिंग वा करते उससे मैं हमारे हिन्दूस्तान में दीन पल्टी करवाया जा रहा absor तो चोधरी शेर शिंग भी उस दीन पल्टी की हवा के अंदर आगे और उनका नाम बदल करके चोदरी शेयर सिंढ से शेयर दीन रख दिया गया उनके साथ पुत्र थे बड़े-बड़े पुत्र का नाम दीरज था और जो सब से झोटा पुत्र था उस पुत्र का नाम था रांजा शजनो उस रांजे के अंदर सत्तर पीरूं की करामात थी और इधार जो जंग स्याले के अंदर चोदरी हुआ करते चुचक साल उनके यह एक लड़की पैदा होती है जिस लड़की का नाम रखे गया हीरे उस हीरे के अंदर भी पांच पीरों की क्रामात थी और यही कारण था कि जब पहले हमारे गाउं में धानियों में जब पशूं के अंदर कोई रोग बिमारी आ जाया करती तो उस रांजे पीर का नाम लिवाया करते और उन रांजे पीर का नाम लेने से पसूं की रोग विमारी दूर हो जाया करती उसका सबसे बड़ा कारण यही था कि 70 पीरों की क्रामात रांजे में और 5 पीरों की क्रामात हीरे में ये पीछेतर पीर मिलकर के गाउं के उपर अपनी किरपा दरष्टी दया दरष्टी करते थे और उनके कारण उन पसूं की रोग विमारी दूर हो जाया कर दी थे अब भी ऐसाई है वही सूरज है, वही चांद है, वही तारे है, वही दिन है, वही रात है वही हवा है लेकिन हमारे विचार बदल चुके है बागी समय तो आज भी वही है शजनों एक बरात तक्त हजारे से चल करके जंग साले के अंदर जाती है और उस बरात के अंदर वो सेर दीन का छोटा ही छोटा बेटा रंजह भी उस बरात के अंदर चला जाता है जब चोदरी छुचक साल ने उस रांजे की शान शकल रूप उशन को देखा उसके तेज को देखा तो चोदरी छुचक साल विचार करते हैं कि मेरी लड़की हीरे जैसी है वैसा ही ये लड़का सामने नजर आ रहा है चोधरी छुचक साल उस लड़के रांजे से मुलाकात करते हैं और उसे अपने जनाने वाग के अंदर भेज देते हैं कि मैं अपनी बेटी हीरे को आपके पास में भेजता हूँ उनका और आपका वीचार मिल जाएगा आपकी बातें मिल जाएगी तो मैं आप दोनों की शादी आप दोनों की निका करवा दूँगा सजनू वैसे बताया जाता है कि हीर और रांजे की जो कहाणी है ये चोथे जनम की कहाणी आपके सामने सुना रहे हैं वैसे इनकी साथ जनम की पाक महुबत है पहले जनम के अंदर यही दोनों स्री और फर्याद के नाम से पैदा हुए थे दूसरे जनम के अंदर यही दोनों ससी और पन्नू के नाम से पैदा हुए थे तीसरे जनम के अंदर यही दोनों लेला और मजनू के नाम से पैदा हुए थे और चोथे जनम के अंदर यही दोनों हीर और रांजे के नाम से पैदा हुए थे शजनो आप इधर बाजसा छुचसक साल अपनी लड़की हीरे को सखी सेलियों के साथ बाग के अंदर भेजता है रांजा पहले से बाग के अंदर ग्राजमान है देखे दोनों की मुलाकात कैसे होती है और आगे कैसी ये भगवान के समान परमेश्वर के समान ये मेरी सभा सुनती है जैसा भी हमें याद है प्रेम से आपके लोगों की शेबा में पेश करेंगे और कहाणी स्टार्ट करने से पहले आप सभी विराजमान बच्चे बुड़े नोजवान माताएं बहने बेटियां सब मिलजूल करके एक प्यारी सी जैकार लगाईएगा प्रेम से बोलिये शंकर भगवान की बोलिये दात्ता मवस्यनाची महाराज की यह जे तो तरी लेंडी रेगी लेंडी लेंडी तो इसके पुंजड तु लगाएदे लेवए मिल केहना लगाना है जै नहीं बोलोगा जए तो उंको छोरी हूंगी छे मोजोगी ये भी कोई बात होती है बात नहीं जे के महंगा लगाना है कि अच्यां जो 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 जे नहीं बोले वाज अपनी बहुका बेटा वाई अट यह कोई बात तो तेरे समझ में नीज आती क्या कैसा इनशान है तो बेटू की बाते पबलिक में तब्लिक में कर जाता है एक कुछ गरूम और झांप यह कोई बात हुई कि जो ना बोले गाज व तो अपनी बहु का बेटाई को बात है क्या है और जिसके बहु ही ना हो तो वो मारा बेटा बहुत तो बहुत बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हलो देखे बेटी हीरे पीताजी मैं आपको सुलाम करती हूँ कहिए कबूल करते हैं कहिए अबुजान क्या बात है तकत हजारे से बरात आई हुई है अच्छा और उसमें एक बहुत सुन्दर नोजवान आया हुआ है जो पसू को डॉक्टर है पसू का पसू चिकत्सिक है मेरे मन में विचार आ रहा है कि उसके साथ आपकी निकाह कर दी जाए जी तो क्या विचार है आपको पसंद है अच्छा अगर आपको पसंद हो तो आप जाकर के मैंने उसको अपने बाग में ठेहरा रख्या है आप उनसे मुलाकात कर सकती है अगर आपके विचार मिलते है तुम आपकी निकाह उस डॉक्टर के साथ कर दूआ ठीक है मैं पड़ी सकी सहलियों के साथ बुल्ली चिमा और बाग में जाकर के चलो बाग में चलते हैं और रांजे से मुलाग में हाँ जी क्लाजी अब हैं यहां देखिए हमारे अबुजा निकाह है कि आज जो हमारी ब्राद आई हुई है उसमें एक रांजा नाम का लड़का यह हुआ है और बताते हैं कि वो रांजा पसुचिकत सिक है पसुचा का डोक्टर है तो उसे मेरी निकाह करना चाहते हैं तो हम अपने बाग में चलते हैं और उसे देखते हैं कि केसा नोजवान है ठीक है अगर पसंद आया तो निकाह कर लेंगे अब आज मेरे यार की शादी है यार की शादी है किल दाजी की शादी है के गुलो ना गुल टालो गुल बदल ना मिला चमन में उम्र गुजारी मगर चमन ना मिला वफा की राह में जो भी मिले गनीमत है कई तो ऐसे गए है जिन्हें कफन ना मिला के चांद नी चांद से होती है सितारों से नहीं और बहाबत ये किसी होती है मगर हजारों से नहीं पाई चांद नी चांद से होती है, सितारों से नहीं, महाबत हरे एक से होती है, मगर कुमारों से कुमार ने तेरा के बिगाड लिया? कुमार अशी रूपयां को मठका दी, और नीचे से त्रेड पावा उसके वो टप का फिर टप है के एरस के कमर दिल का लगाना नहीं अचा हर गैरों को अपने पास बिठाना नहीं अचा और बनियात की अस्ती को मिटाना नहीं अचा हर हो जाओगे बदनाम यो जमाना नहीं अचा कि अलहां मुझे कोई सूजता नहीं आशिक तो पूरा हूं अगर कोई भूजता नहीं अच्छा तेजी बेहन चलना चाहिए कहां अपने जमाना बुरा है एरेश्णे कमर दिल का लगाना नहीं अच्छा गैरों को अपने पास मिठाना नहीं अच्छा बुन्याद की हस्ती को मिठाना नहीं अच्छा हो जाओगे बदनाम जमाना नहीं अच्छा और इटे जाये जो गुगमंड की तो बुड़ा पान नहीं अच्छा भली दोस्त दोस्ती करके दगा करे तो मुसाफान नहीं अच्छा भली कोक से सपूत बेटा पैदा ना हो तो मा का जापा नहीं अच्छा और जमाने को बुरा मत कहो जब तक आपडा आपा नहीं अच्छा सुनिए सकी आज सकी दिल में उमाया है ओ चलो सकी बाबो मेरा जापी ने आया है आज सकी दिल में उमाया है ओ चलो सकी बाबो मेरा जापी ने आया है आज सकी दिल में उमाया है भुद से वो शुना है तकत हजारा जहारां जेका द्वारा प्यारा बने महमान हमारा है तो राजे का बुलवा के सारा गान लाया है आज सकी दिल में उमाया है हलो बाग में मालन माली देख रहे थे हरी आली फूल पते और डाली फूल पते और डाली फूल बाग में वो आने वाली आई ना छूचक साली वो बाग में आने वाली आई ना छूचक साली वो राचा ने पाली एकला क्यों बिठाया है आज सकी दिल में उमाया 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 है अग्षा डाली अग्या है आज सकी दिल माया है आज सकी दिल में उमाया है कि अचमन आपकश रखिए कि नर्फिया कि अट्रीक इस अनदधी दोताई कि अच्छाब है अरुजा कि आ जिए जो अच्छाब कर दोता है मुझारी निए जोनदध़ कि अट्रेश कि अटिक जदार यह जोन इए सोरी सोर आगया गिनागा आज सकी दिल में उमाया है जो ठीक नी बनो रांजा जल चलो सकी बागो मेरा जापीर आया है आज सकी दिल में उमाया है आज सकी दिल में उमाया है वो रात बिन चांद हंदेरी बिना असवार बच्छेरी वो सकी है समय सुनेरी करो मत मिलन में देरी वो महर कुदरत ने फेरी राजे तैशाती हो मेरी आजी सकी दिल में उमाया है आज़ा छेल शिपाई खड़ा तोड़े अंगड़ाई वो राजा छेल शिपाई वो खड़ा तोड़े अंगड़ाई तजे माँ बहनर बाई हीर से प्रीत लगाई ओ दुक दे दिल की दवाई बड़ी बेचे चेन काया है आज़ सक्धिल में उमाया है हाँ आप लूँ हाँ देखिए बहन आप जाये बुली ची मा आप जाये देखिए कि वो नोजबान अपने बाग में कहां आराम कर रहा हैं चलो बहनों आओ मेरे साथ में तुम भी आओ चलिए मिया जी सलाम हालो हा बोलिये हाँ अब देखिए आप कोण ओं कहां से आये हो क्या नाम है कोण सा घॉल्स बता बताओ बिलकुल एड्रेश पटा भूचन गा प्रभीट है आपके पास परमिट दो नहीं मेरेवास में अच्ट"! you can go permit पच्छा मिया रांजे सलाम सलाम हाँ वालीकुम हो सलाम बोली क्या वाद है देखिए आपका नाम और गाम काम पूछने के लिए आई है तेरे पास एलाइसेंस पूछने का मेरे पास पर एक लाइसेंस की तो वारे डिटी खतम है कई दिन हो रहा है नहीं नहीं है तेरे पास लाइसेंस हाँ तो तेरे को क्या हो सकता है मेरा पता ठिकाना पूछने की देखिए हाँ तो जिसको एड्रस पता पूछना है उसे बेज दे तू भीच में भी चॉली क्यों बन रही है अच्छा ठीक है में जाद बेज़ दे अच्छा अच्छा मिया जी सलाम अच्छा वालिकूम असलाम आच्छा आप है उसकी बहन नहीं नहीं मैं नहीं हूं हां मैं नहीं हूं जब तू भी उसकी वहन नहीं है तू क्या कहना चाहती है बोलिये या तो पैंद काल्ड वुनवान हरी से बोलिये बोलिये बोल लेगी अच्छा तो मैं उसी को बेज़ दे एक मन में हुआ आप पोले हलो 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 अन67 एक मुसाफिर है अच्छा हा और अपने बाग में हां बिल्कुल वहमने आप अजी क्या बात की नहीं ए उनने तो मेरी सलाम भी निली अच्छा ठीक है मैं जाती हूं ठीक है हाँ अजी क्या बात है हलो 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 जी जनाब मैं आपको सलाम करती हूं वालेकूम सलाम देखिए हाँ हाँ बताईए मैं आपसे तीन बात पूछना चाहती हूं तीन बात पूछना चाहती है जी हाँ वो तीन बाते कौण कौण सी है वो तीन बाते हैं हाँ आपका नाम मेरा नाम गाम गाम काम काम जी हाँ बता दूगे देखिए मेरे पिताजी ने आपके पांस भेजा है जी हाँ कि अपने बाग में मुशा भी राया हुआ है उससे मिलने के लिए देखे नाम भी बता दूगा गाम भी बता दूगा और मेरा काम क्या है वो काम भी बता दूगा लेकिन उससे पहले तेरे को ऐसे नहीं पूछना है तो देखे कुछे रंग में कुछ लटक के मटक के खटक के पूछेगी तो मैं भी प्यारत बताया है सुनिए हाँ बताई ये सुनिए मेरी बात हाँ शजनों फिल्म आई थी दो रास्ते उसके अंदर बहुत प्यारा गाना बाज्या करता और पहले कि जो फिल्में हुए आकरती उनके अंदर सब बेता थी बिल्कुल हर फिल्म को बहन औ अबात हो गई तुने का जल्ले काया दिन से तो जनाब बताई ये सुनि मेरी बात पूछे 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 पुछे तुबता ना काम और काम काम के छोड़े वह तेरा रंग ठाट का सुना ले ये मेरा काम आजारा तकता जारा ये मेरा काम आजारा नाम सरांचा पूछे जाट का पूछे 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 पू सुनिए ये स्रीमान दरंबिर जी चोदरी ग्राम कुंगड जिला भीवाणी हरियाना से भालवासी अमेरिका जो लाइव प्रोग्राम देख रहे हैं और अपनी तरब से 100 रुपे 2 100 रुपे 200 रुपे 2 100 रुपे सम्वान करतें भूत जैनेवाद ये शुरीमान सुभास जी चोदरी साब राणवात ग्राम पुठी दणोरह से दोनौं के लिए Jahr 3 Wochen के बदा आइए कि बता नाम और गाम-काम के रंग ठाटका मेरा घार नाम से रंड़ा मुड़े ज जाटका लड़का हूँ हाँ जुटके खाया और जुटके कमायार जुटने तो जाटका हाया जुटके खाया और जुटके कमाया जुटने तो जाटका हाया अमान सिप्रातर कापाया मेरे मने भवाया मडंगर अये मडंगर गेर खेत पाया सता आनंदे उटाया रोडंगर गेर खेत पाया आसता आनंदे उटाया मारी चोतर क्यों ना होती यो छोरा दर्मपाल जी चोतरी साब मास्टर जी रोत तक से दर्मपाल जी मास्टर जी रोत तक से धनकड साब ग्यारा सो रुपे कमेटी के लिए देते हैं और दौसो रुपे से पार्टी का सम्मान भी करते हैं कमेटी वाद ले बहुत भी धन्य त्हने भाइब यह चैर्मैन साब श्रीमान हरेंदर जी अपनी तरब से 500 रुपे पार्टी के लिए और 21 रुपे कमेट्टी के लिवा एक बार तालिया हो जाए बहुत बहुत धन्यवाद यानि 26 रुपी अपनी तरब से सम्मान करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद रंपल जी देखिये सुणिये मेरा पता ठिकाना पूछ लिया विल्कुल आपका पता ठिकाना पूछ लिया कम से कम अपना भी बतादे तुप पूछ ले हर जब ते जब ते आई तेरी जात छुपाई तेरे दिल में ते कपट दिखाई मैं छुच की की जाई कमारी भी निव्याई मेरी हुई नहीं असनाई जब ते आई तेरी जात छुपाई तेरे दिल में ते कपट दिखाई मैं छुच की की जाई कमारी भी निव्याई मेरी हुई नहीं असनाई यह से तेरे बाप में यंगाई जो प्यटी पीहर में बठाई कोने बाप में पूराई जगे अच्छी नहीं पाई कर जाता हते यह सनाई रख्य सका मैं आठ का मैं मुले जात की छोड़ी तु छोड़ा मुले जात का मता नावर गोव समगे रंग जात का दाव से रंगा मुले जात का यह मलिक स्टूडियो मलिक स्टूडियो स्रीमान मदंजी अपनी तरब से आज के शकारी करम में दोनों के लिए सो सो रुपे शम्मान करते हैं हमारी दरव थाव स्रीमान मदंजी हैं मलिक स्टूडियो बाकस बहुत बहुत शीपंद या ऐख से करके पांच सो रुपे से आज भी सम्मान किया है बहुत बहुत धन्यवाद मलिकपुर से स्रीमान नरेश कुमारजी डीलर डीलर साथ अपनी तरब से आज किस करिकरम में 500 रुपे से आश्री बात देते हैं मलिकपुर से बहुत बहुत धन्यवाद ये निनाना से ही संसारे का पडोता आपनी तरब से 1000 रुपे कमिट्टी के लिए और 100 रुपे पार्टी के लिए यानि 1100 रुपे सम्मान करणे बहुत बहुत धन्यवाद कहिए नमबर थीन की बात है ही हालो और एक बात पताएए आई सोद्री साद पूछ ये क्यूंकि आप भी जाटक के लटके हो जी हाँ और मैं भी जाटकी लटकी हो बिलकुल आप भी जाटक लड़की मैं भी जाटका लड़की सुनिये हो किसने जानी या खटक भिरानी दुनिया में जिन्दा कहानी तु तो पहले थी आनी और इब हो गिस्यानी चाहिए बापने ब्याहनी सुनिये हो कत में पीछे न अठानी शाती तेरे कराणी आये रबन के किसान की किसान मेरी रोटी खेत में पुचानी रबन के किसान की किसानी है दुचानी मैं प्याया करूंगी हल पे पानी कोरे माट का और चोदरन के बागतें फड़ खेत जाट का वह दाना मर काम काम के रंगे थातिका रामदारा नाम से रंगे थातिका लालालालालालालाला देखिए आपने अपना एडर्स पता नाम बता दिया है लेकिन अपना काम क्या है अरे पगली किसान का बेटा हो और हमारे वारत देश में 70% किसान ही है बिलकुल जमीदार ही है बगवान क्रशन थे वो भी जमीदार थे राजा राम थे वो भी जमीदार थे राजा जनक ने भी हड़ चलाया है और मैं भी जाट का वेटा हूं जमीदार का वेटा हूं तो मेरा भी काम हो ही है सुने अच्छा मत धर्ती अच्छा मत धर्ती बहूं और अन उपजाओं मेरी वतन की भूख मिटाओं मैं गुरु चंदर चाहूं की मैं पी कमाओं कुछ पेदावार बडाओं मत धर्ती कैसे हैं है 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 यो कि था यो खेत में बा लगाओं उसे अच्छा यो खोदी आरो लगा रहे उसे मत धर्ती बहूं और अन उपजाओं मेरे वतन की भूख मिटाओं में गुरु चंदर चाहूं की मैं भी कमाओं कुछ पेदावार बडाओं ऐसी मेहनत कर दिखाओं रखाओं अन करीबुने खुवाओं परोटी खेत में पहुचाओं में डोले खटोली बिछाओं दोले खटोली बिछाओं अरे पगली जमीदार जब अपनी धर्ती माता के अंदर काम करता है और जब सुस्ती आ जाती है तो उस जमीदार को खटोली की जरूत नहीं होती बिछाणे की जरूत नहीं होती वो इस धर्ती मा का ही शिराना करके अपना विश्राम कर लेता है बले मानसे हां सुनिये मतो धर्ती मतो धर्ती में सोजाओं बले आदमी दर्ती में सोजाओं और क्या बले आदमी कौन से तन दर्ती पर सोन देगी रांडे तन तो उपर उपर राखेगा कौन दर्ती में सोजाओं रह नहीं सुगरिलो भी खाटका इस बोले पन में नाम हुए इस युग में जाटका ओ बता नाम और गाम काम के रंग ठाथका मेरा गाम में हजारा नाम स्रंधान जाटका सुनिये मैं दर्ती बाहूं अन उपजाओं मेरे वतन की भूख मिटाओं और गुरुचंदर चाहूं में भी कमाऊं कुछ पेदावार बढ़ाऊं ऐसी महनत कर दिखाऊं में खाऊं अन गरीबुने खुआओं और रोटी खेत में पहुचाऊं डोले खटूली भी चाऊं अरे दर्ती में ही सोजाऊं नहीं सुलो भी खाटका और इस बोलेपन से नाम हुए इस यूग में जात का वा क्या कहना चाहती है आप देखिए आप मुझे पसंद हो मैं आप से निकाह करना चाहती है जी हां तो फिर कर लो मना कोन करता है मैं भी तैयार हूँ अभी नहीं करूंगी मैं तो फिर कब करोगी मुझे कुछ समय दीजिए समय कितना समय चाहिए मोदीजी नहीं किस साल कर रखी है अभी एक साल कम है चलो कोई बात नहीं है जितना समय चाहिए आप बता सकती है लेकिन ये तो पूरा वादा है पूरा विश्वास है क्या तेरे को तुमेरे साथ में साधी करी लेगी बिल्कुल मैं आप से लेकिन मुझे विश्वास नहीं है यदि आप मेरे से साधी करना चाहती है मुझे अपन बताईए तो सुनिए बताईए दिल महराक यकीन अच्छादी तुमसे होगी वचन देती हूँ एक दो पी अच्छी यह साथ दितों को नहीं हो क्यों तन वचन दिये वचन दिये और इसने छेक दिया इसने छेक मारती हो ले दिल में राख यकीन शादी तुमसे होगी वचन देती हूँ एक दो ती अच्छी यह साथी नहीं हो सकती क्यों यो फेर छेक दिया यो तो मेरे पर बढ़ास है मैं क्यों बढ़ू बढ़ू तू बहुत अच्छी बात साधी करोगी लेकिन जब तक आप का वो साधी का समय आएगा जब तक मेरा रहना सेना कहां होगा देखिए आप हाँ आप रहना हमारे खरक में नोहरे में खरक में हाँ खरक में कौन मिलेगा मेरे को देखिए हमारे सो बैस हैं सो बैस हैं हाँ अच्छी तो आप हाँ बैसु का पाली बनके रहो ओ तेरी मन बैस बणावगी ओर तो आप पर्दान बना वगी अच्याति झी occupa के यह सो सो बेंस है लिकिन उन्हें पकोई रखवारा भी होगा मैं रोखोंगा किसके पास वहां कोण मिलेगा आपक़ हो heavens तेरा बतिच्चा खेमा किमा सुभाव का किश्याग सभी तो बत रंगी लादमी से बहुत अच्छी बात अब मैं जाता हूं उस डारे के अंदर देखता हूं क्या कुछ होता है सजनों हीरे ने वादा किया तो रंजमन ही मन में सोच गया और देर जराशिना करी चलके उस खरका केमा पहुंच गया हाट हर काटल उत्र एग लगा उत्र हाट काटल डो शलाम वालेकम सलाम राम राम अरभाई क्यों मताट में आतन मैं नहीं डाट सकता हूं क्यों हो गया फिर अरे रोटिक हुआई हां रोटिक हुआई उकावर के दिया रायत के ग्यारा बजे रात के कर गया गत्ता ममूच के ते करके बाइजगा अरो बाले आदमी में तनी जमान सलकु हूँ देखे मां इस्या कोन्या मने डाट के देख अरा बड़ी तेरी बड़ी सेवा करूंगा यार ने तरे को नहीं डाटूंगा एक और वी डाट आए अच्या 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 शेवा पाणी करी बिलकुल अर्शुस्रेश लेखे काम करें उखागा ने चम लीकडा तोर्ड की बाइजी गा अर्वा इश्या भी को नहीं डाट ले बाई अच्छा ना भाई डाटन के मेरी फुर्शत को ना अरो डाट ले खे मा मेरा नाम ने भी जाने से बिलकुल तिरा नाम ने भी जानू सु तरे का मने भी जानू सु और तिरी बुवा ने भी जानू सु और मेरी बुवा ने भी जाने से इरे ने हैं तो मेरी भुवा से कनक्शन कद लिया भाई यो तो ने यो इब्बत आज जा हुआ है आज ये जानकारी हुई से तो डाठा गा भाई तो बिलकुल डाठ ले भाई बहुत अच्छी बात से ले तो या तो ले लाठी लाठी अच्छा आए लाठी ने खड़ी राखिये ले या लाठी पढ़ गी तो तो भी क्लोड ले लाठी खड़ी रही इत्ना तो उरह रह रहा अच्छा आ रहे तो तू भी जो बहुत बढ़िया और तने कमले ओर लाक चाहां अच्छा पर देगा एक लाठी और अरो कामली या ले बहुत बड़िया या छिवातसे इव के खरना से जब भी जब भी जितने भी भैंशें हाँ अने का दूद काइड के मेरे कर लियावगा अच्छा दूद भी महीं निकाड़ू और यह पांचार काटूडू सुना हाँ यह तो साइब दार मतलब यह रायत नहीं कोंटी के तो दिन में भी कोने पुड़न दी अच्या हाँ तो त अश्र में बड़िया अवय जब जब भी तू चाल के आवेगा तो आत्या आत्या ते तरे को कह दूंगा ओ शर्पंच जी वेरी गूड थंक्यू बीडी माचास अब तर ठीक से अब रेत उठाट से बहुत बढ़िया मैं तेरे पर लंबड़ार अच्या आरेने बैशेगी देख रेक बहुत बढ़िया दो आदिखावी के लास सजनों डारे में रहने लगया अब वो रंजा जमिदार बारा साल के बाद में उस पटमल ने किया खवार सजनों बताया जाता है कि रंजा उस खरक के अंदर ने नाशना शुरू कर देता है और उस हीरे ने वादा किया था कि रोज आपका खाना में लेकर के आऊंगी रोजना हीरे उसका खाना लेकर के जाती है बारा साल का समेरांजे को उस जंग स्याले में रहते रहते बीत जाता है इदार उस हीरे का चाच्चा का लड़का था पटमल उस पटमल ने सोचा और अपने मन में योजना बनाई क्यों बदमास परवर्ति का आदमी था और बदमास परवर्ति का जो आदमी होता है वो हमेशा बदमासी के ही काम करता है चालाकी के ही काम करता है वो चालाकी करता है चार पांच गुंडू को बदमासु को लेकर के उस हीरे के पिता चोदरी छुचक साल के पास में जाता है और क्या योजना बताता है जड़ा सुन अरे मेंबर साब आपको कुछ काओ किया बताब का मालूम है हाँ मालूम है क्या मालूम है आप ही बताओ ए उसके बारे में जानते हो कुछ है इसके बारे में जानते हो कुछ जञता हूँ क्या जानते हो हाँ बएप जो हीugen है एक हमारे चाचा ने एक रंजे नाम का पॉलि डाटर क्या है और उसके लिए वो हीरे रात के बारा-बारा बज़े जाती है उसको दूद पिलाने के लिए इस पे गाउं की बहु बेटियों पे गंदा सर पड़ता है किया करना है इस पर दाट दाट मारनी है के हीरे का रिष्टा ये रांज़े से नहीं होना चाहिए जागिर तार आदमी 57 वेरे को मिल जाएंगे पांत 4 गां चासा को मिलजाएंगे पांत 4 गाउं चाशा को मिल जाएंगे अच्छा यार लड़की उनके रिया अपने फाइदा ले रहा है क्यों अरे बहन तो हमारी भी है रे तो तुमारी तो बहन है तो हमारी भी तो कुछ लग रही है चलिए अरे तु जेल से शुट्टी हो करके आए तु गाओं का गुंडा है गुंडा ठीक दादा बोल बोक्सिंग में कर दूगा भुगण राओं अच्छा यू चलिए जला हाँ भाई दूरदूर से बात करिये से हाँ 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 है अ है कि हलो है चला प चाधरी शाप इन बात तु को छोड़िये इन की तरफ धान कर ये अच्छा कोण है तो पक्वास करता है अज हो शोना चीए कंगा तादा है लुकल पठता तरिका सघ्ण कर आना था है काम के छोदरीये कि से यह कैसे बात की जाती है एका बस्ते को बांद में तो करने वाला रिष्टेदारी बंद करने वाला आंगां का दाथा बखवास करता है तो पूछो और पंचात है यह गुंड़े को लेका है यह गुंड़ा और पंचात है यह गाउं के आदमी है मेरी बार सुनिये चचा साब यह पूछिए आप के यह पंचात किसी भी आई है यह पता है पुल्हाने तेरा है और सारा काम पुल्हाने तेरा है ओके एब मेरे मचाट लिया और एब से युग्वारी हीरे न घर पर रांजा ढाट लिया और सारा मुल्हाने तेरा के एब मेरे मचाट लिया एब यो ही क्वारी ही रे में गर पर रंज डाट लिया एब मारे में चाट लिया एब यो ही क्वारी ही रे में गर पर रंज डाट लिया वो बिना बुलाए नहीं आया हमने बुलवाया कहके अर वो नो कर नहीं लाट मैंने रहासे बात करें सब तैफेके उस रांजे ने दुख बाट दिया ना करी जात की सर में जात तन अरप ऐसा खुराट लिया हो सारा गा मुला ने देरा एवे मैं जात लिया है ऐसान रांजे का मुफत में बश्या का रखवाणा हो गया मुफत में आले पालीत आया काम का मुँ काला हो गया वहीयो भीके चाला हो गया जब दाट चाट में दाट लिया तेरे गर का एब चुप्या को न्या हम सब नर बेरा पात लिया वहीयो गर पेरा जब दाट लिया ला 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 वही जात का रिष्टा जात में हो जात का रिष्टा जात में हो मत जात ते न्यारे पाटो जो करे नाम बद नाम जात का इसे उत का सर कटो जातो का छोड़ा जातो अर जातो का पालक जातो ये समझा पने ते गात लिया तेरे कर का एब छुपे को ना हम समने मेरा पाट लिया वो घरी पे रांजा डाट लिया का चंदरलाल सरारत करके चंदरलाल सरारत करके कोण विश्वास थरा खो गया ओरे हीरे की डाकी सोचन में तु जाग्या नहीं ऐसास हो गया दिमाग का फैल थारा भी हो गया पर मगज नेरा भी चाट लिया रठे के प्याते सजनों चूची पच्चा नात लिया लगा बुलाए भे चाट लिया अब इसकवारी हीरे ने घर परिहां जा डात लिया बदावर आपको क्या तीकत है क्या परिश्वनी है देखे चोद्री शायब यह हीरे का रिश्थावानी ओना चाहिए राजे के साथमन ठीप क्या वो आवारा अदमी है और बहशु का पाली है सुन ले हाँ हीरे मेरी बेटी है अच्छा मैं जहां चाहूंगा वहां ब्याहूंगा तुम्हारी इसमें क्या नंबरदारी है अरे अरे गामराम की बात माना करते हैं ओडिशे मुवाले अच्छा सुन दीशे मुवाले तेरी चोरी आर मारा गाम में मारी गाम की बान बेटियां को प्रफुरा शरपड़े अधी राइतने तेरी चोरी नी अठेडा मजा कोई अच्छी बात छेया घरका में जावूरान जागा दूद लेके तेरी बेटरी डाउन वसे के बिलकुल पेट्रोल बलस है बलस है और तसर पड़ता है यह दखवास करता है और क्या है गाल तसर पड़ता हमारे गाम के उपर और ते रहे सरव कांणी बंग तेरे भी आरा दोने तू है क्या हम जाए यह हैं यहां से लेका और पिड़ेगा और क्या अट खेले के तो पता यह रिष्टा राजे से नहीं होना चाहिए यह रिष्टा होना सही एक नूशाबाद सासी वह जागीरदार आदमी है राजा चोटा सा किसान है लेकिन वह कनूशाबाद सागीरदार आदमी है अच्छा थोरी तो मैं ब्यादू और पांच चार गाम एलूंड नी मिल जाए किस बात के बही अरे तो हमारी भी तो भेन है अच्छा अरे हम हमारी भेन का मज़ा नहीं लेंगे तो और कुण देगा रहा भाव भी ओर ठीक है बतिजे ठीक है तु कहता है ठीक है वो बादशाद मी है और बादशाओं की शादी बादशाओं शे होती है तीक है तो तो एक बीडी देई आलिया के थोड़ी तर पहला त अरे माई कलान भाई और कारी करम का अगे सुनिये देखिए और इसी वीच ये स्रीवान मुष्ण का पोता शिरिवान मुष्ण का पोता यूवी यूवी वैई 101 रुप्य और एक सूट सजनों बताया था उस चोदरी छुचक साल ने जब गुंडे बदमासु को देखा विचार किया कि उच्छी बुद्धी के जो आदमी होते हैं जो ब्रेश्ट निती के आदमी होते हैं उनके मुह नहीं लगना ची बादशा छुचक साल ने उन सब को समझा दिया कि आप चले जाओ और जहां कहों कि वहीं बेटी हीरे का रिस्ता में कर दूंगा उनको समझा बुजा करके बाद बादशाय ने भेज दिया लेकिन इस बात को पटमल ने हकीकत समझ लिया उस हीरे को कमरे में बंद कर दिया आगे ताड़ा लगा दिया और एक नाई को बुला करके उस ही हीरे के नाम का लगन लिख करके और अठ खेडा वेज दिया उस बादशा कन्नु के पास रोज का नेम था हीरे का खाना लेकर के जाने का लेकिन उस दिन हीरे को कमरे में बंद कर रखा था सजनों रात का समय हो जाता है और हीरे प्रेसान हो जाती है अपनी बापी से विंती करती है कि बापी एक बार ये दर्वाजा खोल दे मैं यो गई और यो आई वो परदेशी रांजा जो बारा साल से आसा के उपर यहां बेठा हुआ है बेचरा बुखा है और उसे परदेशी को खाना खिला करके मैं तुरंत वापस आ जाओंगो फिर मेरे को वापस कमरे में बंद कर देना सजनों बापी की और उस हीरे की बाते होती है और हीरे किस परकार है उस रांजे का खाना देकर किस को वेज़ती है सुनीए देखे बहन भूली देखिए मेरे भबी भाई साब ने मुझे बंद कर रखा है तु एक काम कर तु परदेशी में अरणजे का खाना लेकर के जाना और उन्हें कहना कि हीरे की तबियत जादा खराब है उन्हें सची बात मत बताना कि मेरी सादी हो गई यह सगाई हो गई है ठीक है और यह कहाई देना कि ही तब ज्यादा खराब है हाँ और तुम खाना लेकर कि जाओ जाईए ठीक है मनी मन में सोचेगी तेर जरा सिना करी वरंजे के धोरे पोचेगी मैंने कहा मिया सलाम आईये बुली तेरा कैसे आना हुआ आज मेरा आना हुआ है बोलिये देखे खाना खाले खाना हाँ तू लेकर कि आईये मेरा खाना हाँ में लेकर आईये देखे बुली नजदीक थोड़ी पर खड़ी हो जया रैप कर खड़ी हो जया ना मैं तेरे आत का ख पागल इना कर्या कुकडू कुकडू कुख एवना कर्या कुकडू कुख भुकले जिए अपर दाइसे मेरया करता तू अँडिया वक्वास कर रहिए हाँ सच के रही हूं क्या क्या चाहति है नास गये तेरे से पहले ही कह उति है क्या किया थी मेरी से साधी करवा ले मनें जार में पकड़वावेगी नहीं हां तेरे भ्या का किटानों भून लाग और यहरे का तो रिस्ता हो लिया कि लिया हां बुल्ली तरी यादते चुगली करने की ऑज फिर चुगले करने के लिए आ गई तो चुगली नहीं करती क्या कहना चाहती है सच के थी हूं क्या सुले हेलो अए जिसके करने बेटे भाजिल बैसी चराई अए रन वोली तन जिसके करने अरवेश चराई अरव जागी अरव मुला जा तोड़ तड़ केरण जागी रेते में तेरी हो मरोड़ केमर जाने आनंद भोगया जंग शाला में आके और केमर जाने आनंद भोगया जंग शाला में आके तकत हजारा जूटी गया अड़े बेटी गया गीर के जंग शाला में भैस चराई जंग शाला में भीरे भीरे के तकत हजारा जूट दिया अड़े बेटे गया गीर के जूटी रहन तो रिष्ट करके निपाई तेरी ओड़े तड़े केरल जागी ते मैं तेरी हो मरोडे जिसके कार बेस समय जागी मुटा जो तोड़े तड़े केरल जागी ते मैं तेरी हो मरोडे सुले कह दे आये सुनना खरक देख कैपाली खरका तैर रोई ये औरे पच्छताई ये सुनना खरक देख कैपाली खरका तैर रोई ये और पच्छताई ये याई हीरी चली जा अट खेड़े अडे खरका तैर नैशे ुष्य्यदी खरका तत बते लाई ये हो तिरे एकिशे नकटाने चाहिए डूबने तुआ जो होड तड़ कहरण जागी रेते मसेरी हो मरोडे तेकार बैस जगाई जागी तुरा दागो तेकार जागी रेते मसेरी जामरोडे आये केमर जाने आनंद भोगया जग शाला में आके आये कुछ भी प्रीती निबाई को ना ही रे न बुलेवा के हर कुछ भी प्रीत निबाई को ना ही रे न बुलेवा के उस दगापाजी तर दगापाजी ते प्रीत लगा के के सुके पाई तेरी खोड तड़ केरल जागी रेते मसेरी हो मरोडे इसे करण में सचराई जागी मुलाजा तोड तड़ केरल जागी रेते मसेरी हो मरोडे और चोथी बात में क्या बताया वो भी कह दे ओ पूरमले भागा बिन हर किचे राग नहीं आवे है रागी बिन रागा का मतलब कोन सही गावे हो गुरु चंद्रे लाल मुशे के लिट जावे साथ है सुला की जोड तड़ के रजागी रेते मसेरी हो मरोड क्या का यातन नहीं आपके हीरे की सगाई ओली हां रहीरे किसे पराई ओली हां बाशन ले हां इरे मेरे साथ वादा किया है उसने वचन दिये हैं किये मैं साधी आपके साथ करूंगी यह हमारे अंकल जी सुभाजी पुटी धनोरा से सोर पे आशिरवाद देते हैं आशिरवाद और बुली यह जो तेरी चुगली करने की आदत है इसने छोड़ दे सुख पावेगी अच्छा अभी उमर बहुत छोटी है जिंदगी वह तलंबी है यह चुगली करती रहे तो कितनी किता मार खा सके नहीं चली जा वापस और इरेत जाके कह दिये हाँ यह खाना खिलाना वो तो खुद आ जागी बाकि मैं खाना नहीं घाऊंगा अच्छा बूखका मरेगा बूखका चाहे कि मैं भ इधर तो वो बुली खाली आद यान विगर खाना खुआए वापस चली जाती है जाकर के हिरे को बताती है इधर उस बापी और ननद की बाते होती है इधर खरक के अंदर रांजा प्रेशान हो जाता है बुली की बात सुन करके और उस बतिजा खेमा से सलाम जोरा करता है आज वा बुली आई थी वा किमा नहीं बात बता के गई से वा नू के धि बल्या ही रेकी तो साथ दी से वाई भुफा डिज्ये तो बाजरो थो मनने नू रेकिस पाजरा थो बाज़ा बाज़ा था बाज़ा बाज़ा था देखे खेमाज़ा चनाली बात थे को निया और वाई ओवी सके है सही क्योंकि या दीरात का समय उलिया इव लग तो इरे कब की खाणा खिला के वापस चली जाय करती आज इरे नहीं आई बुली आई है तो बात में कुछ ना कुछ दम है याने दाल में काड़ा है फुफा या तो मेरा बेरी शगली दाल काड़ी है तो यह काम कर ले अब आपना फाटक बंद कर दे और सोज्या अच्छा कोई भी आवे अच्छा ना खोल दिए फाटक नहीं खोल दिया तो मेरत बुरा ना जानिए पुफा अंग तो फाटक खोला गोने हां फाटक नहीं खोलना है उस्व भी सोजा तो ले खुटी ताइं ले अपना दोनीओ सोवां आई वाइक जल फुफा सोजा अरह अरह खेमा ओखेमा यो पर पर कर प्र५फा अच्ट वाड़as, झोई लोग कर आप तौनने नियन नांग, इन की सोजाई घराब कर आपेड है करोठ लेले पर मैं चिप कराएँ, परन मुदा करुजसा, फुफा इसने माज फरामक रहा है मेरे बिए ठेंच करेंожетक हमे उसक्ष है आधि Crane Gel आप उन्व हालो मेरावरी चेंट हम देखे दों की दीओं याया नहीं हिर्डय कोड़ा इसने कमारी मुझे जाने जाने थी है क्लोड़ा प्लपाभ़ा है और जो बठना भी लग रहा ते रहे और ये जो फाटक के दर कुआड है इस पर ताड़ा लग रहा है और चाब भी तुम्हारी भाई साब की पास में है अच्छा और बारा बज्रिया ओड बर्मत तु तालबा एकन जाओं को नी और अगर तुम्हारी सच्ची प्रीत है प्रेम सच्चा है तो अपने आप फाटक खुल जाएगा तुम चली जाना ठीक है अगर मिया रांजे से सच्चा प्रेम किया है महोबत की है तो ये फाटक खुलना चाहिए सच्ची महोबत फाटक खुल जाता है ही रे खरक में जाती है रांजे के पास दूद ले करें शटनों सुनिए. हलु. ओ मिया रांजे. ओ मिया रांजे. ओ क्या मा. अर देख क्या कोण बोले है? ओ भुफा कोई कोण बोले है तो. अच्या. यो राजजंदर शेना हुरे शामें गेरालो ए राजजंदर की भैंश नए दूद होरी से अच्या यह जो टाबूस तांड़ उसनो राजजंदर जीन भाई राजजंदर जीन आजोड के के देव तु राजशे सोर यहां सु भाईयो श्वाजज़ अरे खेमा अरे देख क्या कोण मोल बार जा ओपफवा मैं मारूंगोट शाड़ा के बेंड़ा दिन मां तो एक काठड़ू को ने पढ़नदी और यह तने तूको ने पढ़नदी अरे बार देख क्या कोण बोलर रोला के से हुरे है ओ वह तो जैपाल बात कर अरे जा वह बूरी भैंशना वहाँ प्यार रडाओ इसा दूद खाते रहे तुजा खड़ा हो के भारत क्या अरे खेमा यह वह हमेरा बेटा सुवा एक कित खुदाया कुवा के बाद से आज फातक बंद कर रख्या है के बाद तेरा फुपा कित से नेरा फुपा के तो सांप लड़ी क्यों हाई मेरी माँ सांप गेकर था मुश्चा का बिलमांगली देथा मन नहीं बता वो सांप कोड था कितना पड़ा था सांप एक बिलाइंद का बाई खेमा वो तो करना पूरा होसे एक बिलाइंद आलो बेट जाग किर वाए दे बुआ है काम करें तेरा फुपान जगा बुला के लाइशे इसमें इसमें इसमेलेशे दूद मलाई दूद मलाई हा और के गेरा बुआ है इसमें काजू, बिदाम, पिस्ता, किस्मिष, सर्याजीत, सफेद फुपान जगे रिदों आने काम के रिदो जगा भाई है दूद मान जगेती है रिदों ना बह्या तू जुठा करदे ए काम के लिदों जगवान देती है ना ना भाई नु कրए जब तेरो फुपपु पिले ऑर रुक बाद म तू पिली जगे वड़े है पुपपा को उठ ऍात मंको तयरा खूंफाने दूंकी यह वाजमुन देंक देगा तू साथ ट्रों निदेद भोपन सीखा दूत या फूफा न काम ले मेरसे हा अँजध्लों अज़ा फूफा आर ख्लाहों से क्या का मुणना अब्रों बंव यह माई कलाने के ठीक करी ठीक करी अथ्या सोज्या सोज्या यो मारी सुने को नी यो मारी तो सुने को नी ओ मिया रांजे यह राकोण खरक के है तुरी बैड का फूफा गठो कुद्री के पहले तुने मेला फाट्टे के मत खोलिये आरे मेरा शाड़ा के खुद आएक लाएक रिसे कोड़ खरक यह राकोण खरक के है तरवाजे पहले इसे रुक्चे तेरी से ओ पाड़ी भाटकी ओ घोल बोड़िया या हीरे तेरी से पाड़ी भाटकी ओ खरक के तरवाजे पहले इसे रुक्चे तेरी से ओ पाड़ी भाटके खोल बोड़िया हीरे तेरी से पाड़ी पाड़ी खरक के तरवाजे पहले तेरी से पाड़ी पुट्थी से अपनी तरव से शोर पे शम्मान करते हैं आज के कि चोट से नहीं भूटता और सचा इनसान जबान का इनसान भी एक हीरा होता है और तू कोई रेतन बन के दास आपरू लेली कर दिया बात काना हेरे नाश गये मन तेरे शीवाना हेरे और किसे की चाहाँ हेरे नाश गये मन तेरे शीवाना और किसे विभ्याँ मत आये मेरे पास पिटेगी या रात अंधरी से हेरे क्यों पीटे से हो क्यों पीटे से बता खता के पाड़ी मेरी से और कोड करक के तरवाश रुप्ते तेरी से हेरे पाड़ी पता के खोन मोणिया इरे तेरी से कोड करक के तरवाश रुप्ते तरवाश रुप्ते तरवाश रुप्ते तेरी से क्या बात है अब खाली जी नहीं केसी आप नाराज हो मुझे पक्का नाराज हो तेरे समें तो तरी सकल भी नहीं एर खाना खाले तू खाना खाले क्यूं तम कावे छेल अमीर मने अर जा कन्नुने खुवा दिये नाचाती खिर मने एर अखन ताना तोन शमजले और अपनी बीर मने तेरी नस नस केमा अर छड़ दिखे छुचक की हीर मने तेरी पोरी में छड़ दिखे छुचक की हीर मने और तेरी ओड़ का हो ख्याल पीर मन शांज सवेरी से जागी कन्नु के जागी कन्नु के रगेल करी छुच्टी हत प्यारी से पच्छने एर कोन करक्ते करवाचे से रुच्टे देरी से हमें तो अब भी वो गुच्टी है जमाना याद आता है हमें तो अब भी वो गुच्टी है जमाना याद आता है हमें वो अप्भी वो गुच्टी रा जमाना याद आता है ये श्रीमान और ये स्पाल जी उपाद जाए दादा मवासिनाज जी के पोते अपनी तरब से 200 रुपी शम्मान करते हैं आज के स्कारिकरम में बहुत बहुत धनेवाद ये खेडा अटानी से श्रीमान जिस्टर अपनी तरब से वो भी आज के स्कारिकरम में 100 रुपी शम्मान करते हैं बहुत बहुत धनेवाद बिल्किल भूद धनेवाद जी और ये हलो अधिये श्रीमान रिषी परधान परपुठी से आपनी तरफ से वो भी आज के इसकारिकरम में परधान जी सोर भी सम्वान कर दे हैं और ये बाद इसी भी जी ये हर्याना से जीला इसार से ग्राम पपो सा से यादर ने दादा दिलभाग जी चोधरी और उनके साला जी स्वाजी रानावत जो अपने पड़ोशी गाम दोनोरा से हैं दोनों की तरफ से इसी रागनी पर पान सुरुपे से जीजा साला समान करते हैं अपनी सुपाल्ठी का बहुत बहुत धनिवाद बहुत क्या खाना खाले बेलकोल नहीं खा सकता मैं तेरा खाना लेकिन ऐसी क्या बात हो गई इस से जाद्धा क्या बात होगी और कौन सी सुन ले बताता हूं बारा बजगे यर बारा बजगे बारा बजगे तु आई को न्या तेरी देखे बाट ली तेरे डोटी उपर शोक मेरी बावज ने डाट ली अरना बावज का खोट अड़े आवन ते नाट ली तन बुल्ली शोक बखागी आज मनी फेरे माल में बाट ली और शेर की नाक का इट ली नाम है का दड़ का लेरी से मन के गातर की ओ चाहत मेरी तरी का केरी से कोड खरक के दरवाजे पे रुके दे ली से काड़ी पाट के कान बाड़िया इरे तेरी से कोड खरक के दरवाजे पे रुके दे ली से ये दिल ये पागल दिल मेरा एक उट गया आवारी की इस दस्त में इक शेहर था वा क्या हुआ आवारी की ये दिल दिल जो पागल दिल मेरा क्यों बुझ गया आवाज नी ये दिल रोटासी मिलिकपुर से अपनी तरब से आज के स्कारिक्रम में 100 रुपे सम्भान करतें बहुत वह धन्याद येंन शरीमान सहदेव जी मास्टल जी के पोते अक्षित निनाणा गाम से अपनी करब से आज के स्कारिक्रम में वह भी नह लुब बहुत बहुत धन्यवाद प्रदान जी का ये 100 रुपे बिट्टू लड़के के नाम का पिंटू पिंटू फजला पुरसे बिट्टू आपनी तरब से 100 रुपे सम्मान करते हैं आज की इसकारेकर में बहुत बहुत धन्यवाद ये राकेश जी प्रदान जी फजला पुरसे पंद्रा सो रुपे कमेट्टी के लिए और 200 रुपे पार्टी के लिए यानि 17 सो रुपे सम्मान करते हैं आज की इसकारेकर में बहुत बहुत धन्यवाद ये श्रीमान सुभाज जी फजला पुरसे एक अजार रुपे कमेट्टी के लिए देते हैं बहुत बहुत धन्यवाद दुनिया नम्राख्री की बाद बताईए हाजी दोत बताजे दादा संकर दाश का नाम मने लोगों खुश होके गाया या धिराक मंगल चंदे गुरू अपनियते मने ग्यान पाया और बहाग बताया और बड़े बहाग बिनी और किसने नाम कमाया सुब करम करे बिना मानस दुनिया में जिस्या आया ना आया ओ शुदी करम करे बिने दुनिया में मानस आया ऐसा ना आया ओ गुरू चंदर लाली ओ जीव भी निकाया माती की डेरी से यह वो पार्य हुए जिसने इस सवर की रेल माला टेरी से कहिए और इसी बीच यह स्रीमान भू सन जी उपाद दहाए है अपनी करब से आज के सरकर में दोनों के लिए सो सरुपे शम्मान करते हैं भूत बहुत धन्यवाद यह ऑज सो किश्ट लुवारी शी scoringë से रामपाल जी मेंबर साहब लुहारी से, वो भी अपनी तरब से सोर भी शम्मान करते हैं, और ये स्रीमान वेदू जी कस्यप ग्राम लुहारी से, वो भी अपनी तरब से सोर भी शम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, सोर पिश्रिमान हरपाल जी का स्यप लुहारी से ही वो भी अपनी तरब से सोर भी सम्मान करते हैं सभी सजनु का बहुत बहुत धनिवाद देखी मियारां जे दादा संकर्दास का नाम मने खुश हो के गाया गुरु मंगल चंद गुरु अपने तेमने घ्यान पाया बड़े भागविन किसने नाम कमाया शुब करम करे बिना मानस दुनिया में जिस्या आया नाया गुरु चंदरलाल जीव भीन काया मात्ति की डेरी स सश्जय के म सभी वोट नो सब्लंए है अच्छी अच्छा पुन टोड़ी हैं आस ससरी चुगल होड़ सी अच्छी चुगल को व्र है और भुल्ली तो चुगळ खोर। लëकन तेरे शरीर पे साथ दी की एक नहीं दो नहीं तीन निसानि मन कोन सी है सतनी संध रातों को मेंदि लग्री कि नरा दे prejudice टारे पाडोस में कोई लड्का होया तां पा रेक जमित था तो सभी सभ्य केसे संधे एस नहीं पालो जो किस बात का कंगन यह कंगन को नियो तू रात्र मुझे मुझे जब शोरी थी जब तू रात ने सोरी दी तो मेरी भाप्पी ने बांदिया कंगन आर तेरी भाफी तेरे रेल बाइते तोरों सुत्ती गए देखिए ये कोई बात नहीं है ये तो निसानीदत ने फैल कर दी जी लेकिन तीसरी निसानी कैसे छुपावेगी कौन सी अरा इतने दूर परे खड़े ने या में कान लाग रिव बुटन की देखिए देखिए यह तुमने पर्फ्यूम लगा रहा है पर्फ्यूम लगा रहा है क्या वहोगया बैम और या देखिए मेराण जया मेरे आपको बच्ण देरका हैं कैसा बच्ण की शैदी आपसी करूगी अच्या हाँ सुन ले मताता हूं हाँ